chardham yatra आज से शुरू हो रही है और बड़ी संख्या में लोग अब chardham yatra करेंगे। हिमालय की गोद में बसे kedarnath को chardham yatra में से एक माना जाता है। kedarnath मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। यहाँ दर्शन के लिए लाखों संख्या में लोग आते हैं। लोगों ने kedarnath दर्शन के लिए रजिस्ट्रेशन भी करवा लिए हैं। अगर आप भी इस बार kedarnath जाने वाले हैं तो आप kedarnath मंदिर के अलावा इन पांच जगहों पर भी जा सकते हैं और अपनी यात्रा को शानदार बना सकते हैं। सबसे पहला है भैरवनाथ मंदिर। kedarnath के आसपास कई बेहतरीन जगह मौजूद हैं। इन्हीं में से एक है भगवान शिव के गण भैरव का एक खूबसूरत मंदिर, जो kedarnath मंदिर के पास एक पहाड़ी पर स्थित है। उन्हें यहाँ का क्षेत्रपाल माना जाता है। बाबा केदार की पूजा से पहले kedarnath भूकुट बाबा की पूजा किए जाने का विधान है। उसके बाद विधि विधान से kedarnath मंदिर के कपाट खोले जाते हैं। भैरव का यह मंदिर kedarnath मंदिर से आधा किलोमीटर दूर दक्षिण दिशा में स्थित है। यहाँ मूर्तियाँ बाबा भैरव की है, जो इसी प्रकार से बिना छत के स्थापित की गई हैं। यहाँ से आप आसपास के हिमालय पर्वत और नीचे की केदार घाटी के खूबसूरत नज़ारे को देख सकते हो। दूसरी जगह है बासुकी ताल। बासुकी ताल kedarnath मंदिर के पास मौजूद एक खूबसूरत झील है। यह kedarnath से आठ किलोमीटर की दूरी पर है। वासुकी ताल के आसपास की जगह ट्रैकिंग के लिए बेस्ट ऑप्शन माना जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार भगवान विष्णु ने रक्षाबंधन के दिन इस झील में स्नान किया था। kedarnath dham से सड़क मार्ग से ये करीब 22 किलोमीटर दूर स्थित है। वासुकी ताल की खास बात यह है कि यहाँ काफ़ी संख्या में ब्रह्म कमल दिखाई देते हैं। साथ ही यहाँ का प्राकृतिक वातावरण बहुत ही मनमोहक है। चारों ओर बर्फीले ऊंचे ऊंचे पहाड़ दिखाई देते हैं और जो लोग ट्रैकिंग पसंद करते हैं उनके लिए kedarnath से वासुकी ताल तक की ट्रैकिंग बहुत रोमांचक रह सकती है। तीसरी जगह है गौरीकुंड। गौरीकुंड अर्थात माँ पार्वती का कुंड। उन्नीस सौ बयासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित यह जगह kedarnath की यात्रा आरंभ करने का आरंभिक स्थान है। यहाँ से kedarnath तक 16 किलोमीटर की यात्रा करके श्रद्धालु मंदिर पहुँचते हैं। kedarnath मंदिर के पास मौजूद गौरीकुंड मंदाकिनी नदी के तट पर है। यह सोनप्रयाग से 6 किलोमीटर की दूरी पर है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार भगवान शिव को पाने के लिए माँ पार्वती ने इसी स्थान पर कठोर तपस्या की थी और उनके तप से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने माता को विवाह का वचन दिया था। इस कुंड का पानी सदैव गर्म रहता है और औषधीय गुणों से भरपूर माना जाता है। यहाँ का खूबसूरत नज़ारा आपका दिल जीत लेगा। चौथी जगह है मुंडकटा गणेश मंदिर। kedarnath आने वाले यात्री मुंडकटिया गांव के मुंडकटा गणेश मंदिर जा सकते हैं। यहाँ भगवान शिव ने बालक गणेश की सिर को धड़ से अलग कर दिया था। यह विश्व का इकलौता ऐसा मंदिर है जहाँ बिना सिर वाले भगवान गणेश विराजमान है। यह मंदिर मुनकटिया गांव में स्थित है, जो kedarnath मंदिर से 20 किलोमीटर और गौरी कुंड से सिर्फ चार किलोमीटर की दूरी पर है। यह मंदिर त्रियुगी नारायण मंदिर से काफ़ी पास में है। अगर आप पैदल जाते हैं तो आपको सोनप्रयाग से मुनकटिया गणेश मंदिर की पैदल यात्रा करनी पड़ेगी। पांचवी जगह है रेतस कुंड। kedarnath मंदिर से 500 मीटर दूर रेतस कुंड मौजूद है। यह सरस्वती नदी के तट पर है। यहाँ की मान्यता है कि अगर आप यहाँ ओम नमः शिवाय का जाप करते हैं तो पानी में बुलबुले उठने लगते हैं। वहीं ऐसा भी कहा जाता है कि इस कुंड के जल को पीने से मनुष्य शिवरूप हो जाता है। तो अगर आप भी kedarnath जा रहे हैं तो इन पांच जगहों का दीदार करके अपने ट्रिप को यादगार बना सकते हैं। यहाँ आपको कई रहस्यमय चीज़ों के बारे में पता चलेगा। अगर आप यहाँ जाते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये जगह आपको कैसे लगी, और वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ऐसे ही व्लॉग वीडियो और जानकारी से भरपूर वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।